गवर्नमेंट को नॉलेज होनी चाहिए कि ये पर्सन एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस कर रहा है, इतनी सर्विस या गुड्स उसने बाहर इंडिया से भेज दी हैं। जो इनकम है वो पाँच लाख से बिलो ही है, अभी पाँच लाख टच नहीं किया है, तो उसमें भी गवर्नमेंट आपको सत्तासी ए में डिडक्शन दे देते कि जितना भी टैक्स बन रहा है सब आपके लिए माफ।
Hmm
स्लैब नहीं है, क्राइटेरिया दिए हैं गवर्नमेंट ने। अगर particular ये क्राइटेरिया में फॉल करते हो तो आप बाईस परसेंट दोगे, इस क्राइटेरिया में तो पच्चीस percent दोगे, इस तरह से है।
okay okay okay. Hello everyone, welcome to our podcast. आज का सेशन उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला जो सीए में आगे जाना चाहते हैं या वो लोग जो बिजनेस करना चाहते हैं जिनको बिजनेस की समझ नहीं है। आज हमारे साथ हैं C A Alisha, a proud women entrepreneur. Welcome ma'am, welcome to our podcast.
Thank you so much, thank you यान, thank you for calling me.
ऐसा कहा जाता है कि सीए एक ऐसी फील्ड है जहां पर फेलियर रेट इतना ज़्यादा है कि आपको सक्सेसफुल लोग और पॉजिटिव बात करने वाले लोग बहुत कम मिलेंगे। Is it right? If yes, तो मतलब क्या रीज़न है इतना फेलियर रेट इतना ज़्यादा क्यों है?
जी आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, इसमें फेलियर रेट बहुत ज़्यादा है। इसके रीज़न है, एक तो बच्चे के पास सिलेबस बहुत वास्ट होता है, it is just like an ocean. आप जितना भी करते हो वो सिलेबस कम होता है, उनके पास प्रॉपर प्लानिंग नहीं होती है किस तरह सिलेबस को करना है।
हम्म,
तो वहाँ ये जो उसकी टफनेस है वो इसलिए है क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है।
बहुत ज़्यादा सिलेबस है। Okay
उनको नहीं पता, उनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलती कहाँ से क्या करना है। तो मेरे हिसाब से बच्चों को एक प्रॉपर प्लानिंग करनी चाहिए, हमें कहाँ से शुरू करना है, कहाँ तक ख़त्म करना है, कितना रिवाइज़ करना है। अगर हमारी प्लानिंग बढ़िया होगी तो डेफिनेटली हमारी मंजिल आसान होगी। इसमें क्या होता है, बच्चे करते हैं कि उसको रिटेन नहीं कर पाते। सिलेबस पढ़ लिया, याद कर लिया, लेकिन जब एग्ज़ाम टाइम आया तो हम उसको कहाँ लिखना है, कैसे लिखना है, किस तरह से लिखना है, बच्चों को नहीं पता होता।
okay.
एग्ज़ाम में बिल्कुल blank हो जाते हैं वो।
Hmm right right right
तो हमें सिलेबस को रिटेन करना सीखना होगा।
okay.
Proper planning and syllabus को हम किस तरह रिटेन करने, हमें दो चीज़ सीखनी होंगी। अब सिलेबस रिटेन करने के लिए हमें वही प्लानिंग करनी है। प्लानिंग के लिए मैं बताती हूँ कैसे प्लानिंग होगी। बच्चे कोचिंग की बुक्स पढ़ते हैं, वो डेफिनेटली ठीक है,
बिल्कुल ठीक है।
लेकिन जो फोकस करना है वो आई सी ए आई के स्टडी मैट पे करना है। It will जो एग्ज़ाम कंडक्ट करती है हमारी आई सी ए आई स्टडी मैट, अगर आप फॉलो करते हो, उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करते हो, it will work for you like a magic.
okay, जो exam conduct करते हैं। Okay.
चाहे वो आप एंट्रेंस में हो या फिर आप इंटरमीडिएट है या फाइनल है, आपको स्टडी मैट नहीं छोड़ना है, उसको प्रॉपर फॉलो करना है।
हम्म
अगर आप उसको फॉलो कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी।
हम्म
दूसरा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बच्चे टेस्ट पेपर नहीं करते हैं। अगर आप मॉक टेस्ट पेपर करोगे तो आपके लिए जब आप फाइनल एग्जाम में बैठे हो तो आपके लिए बहुत आसान है, क्योंकि आप पहले प्रिपेयर कर चुके हो।
राइट।
सेम एटमॉस्फेयर आप बनाइए, प्रॉपर तीन घंटा बैठिए, पेरेंट्स को बोलिए हमारे रूम में मत आइए, रूम लॉक, प्रॉपर प्रॉपर जैसे एग्जाम होता है।
हम्म
बुक आपके पास नहीं है, टेस्ट पेपर उठाइए, प्रैक्टिस करिए। अगर आपने किसी भी सब्जेक्ट के दस या पाँच भी क्वेश्चन पेपर कर लिए आराम से बैठ के प्रॉपर थ्री घंटा सेम एटमॉस्फेयर में, तो आपको कोई भी नहीं रोक सकता है पास होने से।
हम्म। ओके।
बच्चे क्या करते हैं, प्लान करते हैं, ठीक है मेरे को इतना सिलेबस करना है, इतनी बार रिवाइज करना है, बट उसका टेस्ट पेपर नहीं देते हैं।
राइट।
सबसे इंपॉर्टेंट है मॉक टेस्ट पेपर। इंस्टीट्यूट भी कराता है, आप वहाँ जाइए, रजिस्टर कराइए, एग्जाम दीजिए, उसका रिजल्ट भी आएगा।
हम्म हम्म।
एग्जाम से पहले आपने एग्जाम दे दिया है तो आपको पता है वेयर you stand.
Hmm right.
या फिर अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो पास्ट क्वेश्चन पेपर उठाइए, अपनी बुक साइड करिए, रूम लॉक करिए, अपना पानी वगैरह जो चाहिए सब साथ में रखिए, प्रॉपर तीन घंटा एग्जाम दीजिए, फिर उसको चेक करिए, आपको पता चलेगा आप कहाँ लैक कर रहे हो।
हम्म हम्म
अगर आपको ये पता है आप कहाँ लैक कर रहे हो तो डेफिनेटली आप उस चीज़ को इम्प्रूव करेंगे।
हम्म। Right right.
आपकी इम्प्रूवमेंट कहाँ जानी चाहिए, किस चीज़ पे आपको फोकस करना है, वो आपको पता होगा। मैं पर्टिकुलर इस पॉइंट पे लैक कर रहा हूँ।
हम्म
बच्चे प्रॉपर पढ़ पढ़ाई करते हैं वो that's okay, लेकिन ये टाइम मैनेज नहीं करते। तीन घंटे में क्या लिखना है, कितना लिखना, सारे पेपर कैसे मेरे होंगे, जितना भी क्वेश्चन है सारे मेरे तीन घंटे में हो जाएंगे या नहीं, वो मेरे को प्लान करना है।
हम्म हम्म। Right. Hmm.
वो क्या करेगा, मॉक टेस्ट आपको बताएगा आप तीन घंटे में वो पांच सवाल कर पाते हैं या नहीं।
Exactly right. Hmm. Right.
तो वो है, बच्चे प्लान कर लेते हैं कैसे करना है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं करते। या फिर फाइनल जो हमें मॉक टेस्ट पेपर देना है, ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मॉक टेस्ट। मेरा भी क्लियर ऐसे ही हुआ था, मैंने मॉक टेस्ट दिए थे।
Okay okay.
पहले मेरे को लगा कि मैं पढ़ रही हूँ ठीक है ओके है, मैंने लेकिन मॉक टेस्ट पेपर नहीं दिए। जब मेरे को एक बार फेलियर फेस हुआ तो मेरे को लगा मैं कहाँ लैक कर रही हूँ। फिर मॉक टेस्ट पेपर देकर मेरे को कॉन्फिडेंस भी आया।
Hmm
जब आप एग्जाम में बैठे हो आपको कॉन्फिडेंस आएगा, क्योंकि आप इस बार एक बार उस चीज़ से गुजर चुके हो, आपको पता है फाइनल का पेपर किस तरह आ रहा है, कितने टाइम में मैं उसको कर पा रही हूँ।
hmm hmm.
तो वो
Right right. तो ये रीजन
ये रीज़न है बच्चों को सिलेबस को रिटेन करना है, रिवीजन देना, लेकिन मॉक टेस्ट पेपर ज़रूर, और आई सी ए आई स्टडी मेट फॉलो कर रहे हैं।
हाँ, सो रीजंस मेनली यही है कि वो कोर्स को प्रॉपर अलाइन नहीं कर पाते, अपना टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाते, राइट। सो मेरा क्वेश्चन मैम एक ये है कि जो स्टूडेंट्स ट्वेल्थ करते हैं कॉमर्स कॉमर्स के मतलब ट्वेल्थ करने के बाद why they are totally inclined towards C A?
C A student के लिए बहुत ही सुप्रीम प्रोफेशन है, बहुत ही ग्लोरियस। अगर आप कॉमर्स से चूज़ कर रहे हैं तो आपको जो टॉप प्रोफेशन दिखेगा वो सीए दिखेगा, मेरा ये मानना है। बाकी और भी बहुत सारे प्रोफेशन है, बट क्योंकि ये मेरा प्रोफेशन है तो मेरे को सुप्रीम दिखता है। और बाकी जो टैक्स या अकाउंट्स में इंटरेस्ट रखते हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा प्रोफेशन है, बहुत सुप्रीम है, बहुत रेप्यूटेड है। इस प्रोफेशन में क्या है, एक बार आपके नाम के आगे सीए लग गया तो आपकी एक अलग ही पहचान होती है। जो आप बोलोगे वो हर कोई सुनेगा। उनको लगता है कुछ अच्छी ही बात, कुछ हमें गाइडेंस मिल रही है, चाहे वो आपकी एज से बड़ा है या छोटा है, वो आपकी बात बड़े गौर से सुनता है।
ये एक पॉइंट ये भी है कि बच्चे इस प्रोफेशन में आते हैं कि आप बहुत रेप्यूटेड प्रोफेशन को चूज़ कर रहे हैं इसको करके, हालांकि बहुत हार्ड है, बट रेपुटेशन जब आप एक बार बन जाते हो तो सारी चीज़ें भूल जाते हो कि आप कितना स्ट्रगल करके आए हो। दूसरा, स्टूडेंट्स के लिए जब कोई भी प्रोफेशन या कोई भी चीज़ हम चूज़ करते हैं तो हम पहले देखते हैं कि उसमें हमारी कॉस्ट क्या लगती है, इस प्रोफेशन को परस्यू करने के लिए मेरे पास इतना फाइनेंशियल एबिलिटी है या नहीं है, मेरे को फीस भरनी है क्या, क्योंकि हम इंडिया में रहते हैं हमें सारी चीज़ें पहले ही सोचनी पड़ती हैं कि हमारी फाइनेंशियल एबिलिटी है उस कोर्स को करने की या नहीं। दूसरा, हम देखते हैं हमारी सोसाइटी में मैं ये कोर्स करूँगी तो क्या मेरे अंदर पॉजिटिव चेंज आएंगे, क्या मेरी रेपुटेशन बढ़ेगी। तो ये सीए सभी चीज़ें आपको देता है। एक तो ये आपको रेपुटेशन देगा, प्लस इस कोर्स को करने में बहुत ज़्यादा बहुत इकोनॉमिकल है ये कोर्स, और इसमें जो फीस आती है वो भी आपकी स्टेजेस वाइज आती है, आपको एक साथ पैसा नहीं देना है। तो बच्चों के लिए ये भी बहुत प्लस पॉइंट है। दूसरा, हमारे यहाँ क्या बोलते हैं, अगर कोई डॉक्टर है वो कब तरक्की करेगा? जब देश बीमार होगा। लेकिन जो सीए है वो कब तरक्की करते हैं? जब देश ग्रो करता है, जब बिजनेस बढ़ेंगे, जब एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, तब लोगों को सीए की ज़रूरत लगी। तो हमारा देश तरक्की कर रहा है तो हम तरक्की कर रहे हैं। तो इसलिए एक पॉजिटिव वाइब होती है, जैसे हम देश के लिए कुछ कर रहे हैं, तो इसलिए बच्चे जाते हैं। दूसरा क्या है, एक जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेरे को लगता है, बाकी किसी यूनिवर्सिटी में आप जाते हो तो वहाँ पर रिजर्वेशन है, इधर it is caste reservation और कोई भी, यहाँ पे कोई रिजर्वेशन नहीं है। यहाँ पर आप सिर्फ मेरिट के बेसिस पे जाते हो। एक गरीब बच्चा फर्स्ट अटेम्प्ट में सीए बन जाता है, लेकिन क्यों? क्योंकि उसने स्कोर हाई किया है, उसने डेडिकेशन के साथ काम किया है, चाहे उसकी कास्ट कुछ भी है। तो यहाँ पर रिजर्वेशन भी नहीं है, अनबायस्ड कोर्स है, इसलिए भी बच्चे यहाँ पर जाते हैं। हमें ये लगता है हम देश के लिए काम कर रहे हैं,
राइट।
तो देश तरक्की करेगा तब हम तरक्की करेंगे, इसलिए हम अपनी तरक्की पे खुश होते हैं, कहीं ना कहीं देश ग्रो करे।
इसीलिए सभी लोग ट्वेल्थ के बाद सोचते हैं कि भाई मुझे भी सीए करना है, सीए बनना है,
बस बस बस, अगर आपके अंदर जज्बा है देश के लिए कुछ करना है तो मेरा मानना है आप सीए कर लीजिए।
अब सीए बन जाओ, मत आर्मी में मत जाओ यार।
<laughs>
सीए का जो मार्केट स्टेटस होता है ना और जो उसकी वैल्यू होती है एक अलग लेवल की होती है, जो एक मोटिवेशन लेकर के आती है कि भाई सीए करना। यही अगर स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, जिन स्टूडेंट्स के इलेवन ट्वेल्थ में अकाउंट्स बहुत अच्छा होता या उनको अकाउंट्स इन डेप्थ समझ में आता, तो वो सोचते हैं कि उनको सीए में जाना चाहिए, उनको सीए करना चाहिए। सो, मेरा क्वेश्चन ये है कि सीए की जो जर्नी होती है बहुत आसान होती है या बहुत मुश्किल होती है?
डेफिनेटली टफ होती है इसकी जर्नी, वो उसके बहुत सारे रीज़न है।
ओके।
स्टूडेंट प्रॉपरली प्लान नहीं करते हैं, कहाँ पे वो लैक करते हैं वो उसकी नॉलेज उनको नहीं आती, वो समझ नहीं पाते हैं हम कहाँ लैक कर रहे हैं।
hmm.
तो वो अगर पहचान लेंगे तो ये इतना टफ नहीं है। ये टफ कब है? जब हम अपने प्लानिंग ठीक नहीं कर रहे हैं, हम कोर्स को समझ नहीं रहे हैं, हमसे क्या डिमांड कर रहे हैं। तो आपको कंसिस्टेंट एफर्ट करने होंगे। अगर आप एक बार फेल हो गए तो ये नहीं है कि मैं नहीं कर सकता, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये यहाँ पे फेलियर रेट ज़्यादा है।
हम्म राइट,
जैसे मैंने पहले बताया, अभी अभी जो रिजल्ट आया उसमें सीए फाइनल में सिर्फ दस परसेंट या नौ परसेंट अप्रॉक्स बच्चे पास हुए हैं, तो ninety nine ninety one percent बच्चों को तो फेलियर फेस करना पड़ेगा।
एग्जैक्टली।
तो वो जो नाइन्टी वन परसेंट बच्चे हैं उनको नाइन्टी वन से अबव आना है, वो नौ परसेंट बच्चों ने जो किया है उनसे भी बेस्ट करके दिखाना है।
हम्म
तो हमारा कंपटीशन हमसे नहीं है, हमारा कंपटीशन उन नौ परसेंट बच्चों से या दस परसेंट बच्चों से है जो कि हमारे टॉप करे, जो क्रीमी लेयर है।
जो या एग्जैक्टली
तो हमें अपनी कमी तो पहचाननी पहचाननी, सामने ये भी देखना है कि उसने ऐसा क्या किया है कि वो क्लियर कर गया और हम रह गए, राइट।
हम रहे, राइट।
बच्चे क्या करते हैं, मेरे दोस्त दो ग्रुप दे रहा है तो मैं भी दो ग्रुप दूंगा।
हम्म
नहीं, आपको देखना है कि मैं कितना प्रिपेयर्ड हूँ, अपनी पोटेंशियल जाननी है, ठीक है, मैंने कितनी तैयारी कर रखी है, क्या मैं उसमें एक्सेल कर पाऊंगा।
हम्म अपनी पोटेंशियल जानिए। हम्म हम्म
मॉक टेस्ट पेपर जैसे मैंने पहले बताया, आप देंगे तो आपको पता चल जाएगा आपकी तैयारी कितनी है, दो ग्रुप की है या सिंगल ग्रुप की है, तो आप उसी हिसाब से करेंगे।
हम्म
अगर आप सिंगल ग्रुप की तैयारी सिंगल दीजिए, उसमें पास हुए, फिर सेकंड ग्रुप की तरफ देखिए, राइट।
राइट राइट।
दूसरा, हमारे यहाँ कहते हैं कि सक्सेस और failure have the same path.
Hmm right.
Success आपकी यहाँ पर है, आप फेल हुए, आप यहीं रुक गए, तो आपने सक्सेस तक नहीं पहुँच पाए।
Hmm exactly right.
तो आपको चलते रहना है, आपको कंसिस्टेंट एफर्ट करने हैं, रास्ता वही है, सिर्फ अपनी कमियां पहचाननी है और वहां तक पहुंचना है, मंजिल तक।
Hmm hmm right right, वहां तक पहुंचना। यू पी एस सी की तरह सीए में भी तीन स्टेजेस होती है, foundation, intermediate and C A finals. So ma'am इसमें डिफरेंस क्या होता है, मतलब कौन सा ज़्यादा टफ है, फाउंडेशन पर ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए या फिर इंटरमीडिएट बहुत ईजी है? कुछ डिफरेंशिएट बता पाएंगे आप?
एंड डेफिनेटली इसमें सीए फाइनल स्टेज बहुत ज़्यादा टफ होती है as compare to intermediate and entrance. देखो, हमारे यहाँ बोलते हैं कि ये ना कोनिकल की तरह इस शेप का है सीए। वो क्यों? बाकी प्रोफेशन क्या होता है, उनकी एंट्रेंस टफ होती है, आपको वहीं पता लग जाता है कि आप आगे ये प्रोफेशन में एंटर हो पाओगे या नहीं हो पाओगे। अगर आप फेल हो गए इसका मतलब आप नहीं कर पाओगे। लेकिन एक बार एंट्रेंस क्लियर हुआ तो आपको पता होता है कि आप डॉक्टर या इंजीनियर जो भी है वो बनकर ही निकलेंगे। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा, मैंने बताया ना कॉनिकल है, ज़्यादा से ज़्यादा आ जाते हैं एंट्रेंस में, क्लियर कर लेते हैं, लेकिन लास्ट में सीए में निकलना मुश्किल हो जाता है। आप एंट्रेंस करते हो, इंटरमीडिएट भी दे रहे हो, आप तीन साल की आर्टिकलशिप कर रहे हो, फिर आपको चार पाँच साल बाद पता चलता है आपसे सीए फाइनल नहीं हो रहा। यानी पाँच साल बाद आपको पता चलेगा जो आप जर्नी तय करके आ रहे हो, जितना आपने प्रॉब्लम्स है, आपने सेक्रीफाइस किया, आपने पार्टी नहीं करी, आप फैमिली के साथ नहीं बैठे, आप दोस्तों के साथ नहीं गए, कोई फेस्टिवल नहीं मनाया, लेकिन वो सब फेल हो गया, सब बेकार हो गया। क्यों?
क्योंकि आपने सीए फाइनल नहीं निकल रहा है। तो यहाँ पर ये चीज़ बड़ा दुख देती है बच्चों को कि आपको इनिशियली नहीं पता आप क्या बनोगे, आप बनोगे सीए या नहीं बनोगे। आपको चार पाँच साल बाद पता चलेगा कि ये सब वेस्ट हो गया है जितनी मेहनत आपने की है। इसीलिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि आप ट्राई करो, ये एक बार में नहीं होगा। तो डेफिनेटली सीए फाइनल की स्टेज बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है।
अभी रिसेंटली सीए की एक न्यू स्कीम आई है, I don't know कि कितना टफ हुआ है या बहुत ईजी हुआ है। तो आप न्यू स्कीम के बारे में कुछ बताएंगे, या जो आपने जब किया था दो हज़ार चौदह पंद्रह में जो आपने तैयारी की थी, उस स्कीम में और स्कीम में क्या डिफरेंस है?
न्यू स्कीम मेरे को थोड़ा सा as compare to old scheme easy लग रहा है। बाकी सबका अपना अपना अंडरस्टैंडिंग हो सकती है, बट मेरे को इजी लग रहा है क्योंकि इसमें आपका आर्टिकलशिप पीरियड बहुत शॉर्ट कर दिया। आपको पहले थ्री ईयर था, अब टू ईयर कर दिया है। हालांकि आपको एग्जाम के लिए सिक्स मंथ का गैप चाहिए आर्टिकलशिप, और सीए फाइनल में आपको छः महीने का गैप चाहिए। प्लस इसमें सब्जेक्ट्स कम कर दिए हैं। पहले सीए फाइनल में आठ सब्जेक्ट थे, अब इन्होंने छः सब्जेक्ट कर दिए हैं, जिसमें से पांच आपको रिटर्न है और एक आपका ओपन बुक है। जो पेपर सिक्स है वो ओपन बुक है। साथ में इन्होंने एक और चीज़ ऐड करी है कि आपको थर्टी परसेंट आपको एम सी क्यूज़ है सभी एग्जाम्स में, all exams have thirty percent M C Qs। तो उसके लिए अगर आप कॉन्सेप्चुअल तैयारी कर रहे हो, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, तो आपके लिए ईजी रहेगा। नेगेटिव मार्किंग कोई नहीं है आपके एम सी क्यूज़ में। और एक और चीज़ है कि पहले क्या था, अगर आपकी एग्जेम्पशन आई, एग्जेम्पशन होता है किसी भी ग्रुप में कोई भी सब्जेक्ट है उसमें सिक्सटी प्लस लाना, अगर आपके सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स हैं तो नेक्स्ट ईयर बाकी अगर आपके एवरेज कम बन रहा है तो आप फेल हो जाते हो, बट वो सब्जेक्ट आपका बच जाता है। वो बस तीन अटैम्प्ट, नेक्स्ट थ्री अटैम्प्ट तक बचता है। अगर आप थ्री अटैम्प्ट में वो ग्रुप नहीं निकालते हो तो आपको वापस देना पड़ता है। एक एडिशनल चीज़ इन्होंने की है। अब आपको सिक्सटी प्लस अगर आ गए और थ्री अटैम्प्ट तक आपका वो पूरा ग्रुप क्लियर नहीं होता, तो you have an option to choose कि मैं ये एग्जेम्पशन वाला लेना चाहता हूँ स्टिल, लेकिन बाकी तीन पेपर में या बाकी दो पेपर में मैं फिफ्टी परसेंट मार्क्स लेकर आऊँगा, तो वो एग्जेम्पशन आपकी कंटिन्यू हो जाएगी, जो बच्चों के लिए ईजी रहेगा।
हम सीए के साथ ऐसा कौन सा स्किल हम अक्वायर कर सकते हैं जो एक वैल्यू एडिशन दे? मान लो अगर आप अपना सीवी कहीं दिखाओ या किसी को अपने बारे में बताओ तो आपके पास एक एक्स्ट्रा नॉलेज हो बताने के लिए।
सी ए अपने आप में बहुत ही सुप्रीम कोर्स है। उसके साथ फिर भी अगर आपको कोई स्पेशलाइजेशन कोर्स करना है तो हमारा आई सी ए आई बहुत सारे पोस्ट क्वालिफिकेशन कोर्सेज ऑफर करता है, सर्टिफिकेट कोर्सेज भी हैं और रेगुलर कोर्सेज भी हैं। उसमें डिपेंड करता है आपका इंटरेस्ट किस फील्ड में है। अगर आप फोरेंसिक ऑडिट में जाना चाहते हैं तो आपको पर्टिकुलर वही सर्टिफिकेट कोर्स करना होगा। बैंक ऑडिट में जाना है तो आप डीसा कर सकते हैं, कॉन्करेंट ऑडिट का कोर्स कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन सिस्टम का ऑडिट करना है तो आप I S A कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑडिट का कोर्स। डिपेंड करता है आपका इंटरेस्ट किस फील्ड में आ रहा है।
आपके पास इंटरनल ऑडिट है, बहुत सारे स्पेशलाइजेशन कोर्सेज हैं, तो आप एक बार क्वालिफाई करते हैं तो उसके बाद आप स्पेशलाइजेशन कोर्स चूज़ कर सकते हैं।
मैम, एक रिसर्च रिपोर्ट आई थी the state of inequality in India की, जिसमें ये था इंडिया के अंदर अगर आप पच्चीस हज़ार पर मंथ अर्न करते हैं तो आप टेन परसेंट लोगों में, टॉप टेन परसेंट लोगों में। इससे जाहिर होता कि इंडिया में लेबर कॉस्ट बहुत कम है, मतलब सैलरीज बहुत कम है। अगर दूसरे एंड से इसको समझा जाए, जो ये टेन परसेंट लोग हैं ना, ये वो लोग हैं जिनके अंदर रिस्क टेकिंग एबिलिटी नहीं है, मतलब वो रिस्क नहीं ले सकते, राइट। तो मैं काफ़ी लोगों से मिलता हूँ, बहुत लोगों से सीखने को मिलता, तो मुझे ये जानने को मिला कि एक आप छोटे से छोटा बिजनेस कर लो या कोई चाय की टपरी खोल लो, लेकिन एक जॉब मत करो, जॉब कभी मत करना। I am not saying कि जॉब करना गलत है, बट एक छोटा सा बिजनेस आपको एक बिजनेसमैन बना देता है, और वो बिजनेसमैन वाली फीलिंग्स ना इतना आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड कर देती है कि आप छोटे से बिजनेस को बहुत बड़ा बना सकते हो, राइट। तो मेरा क्वेश्चन ये है, जो लोग बिजनेस करना चाहते हैं, जो लोग रिस्क लेना चाहते हैं, असल में उनको जानकारी नहीं है कि बिजनेस कैसे स्टार्ट किया जाए, तो क्या स्टेप्स होने चाहिए, प्री प्लानिंग क्या होनी चाहिए, कहाँ कहाँ रजिस्ट्रेशन करानी चाहिए, तो प्लीज़ मैम कुछ बताएं इसके बारे में।
पहले जो बिजनेस करना चाह रहा है उसका माइंडसेट देखना पड़ेगा। वो स्टार्ट कर रहा है, दो लोग स्टार्ट कर रहे हैं, सिंगल पर्सन स्टार्ट कर रहा है। अगर कोई सिंगल पर्सन स्टार्ट कर रहा है और उसको अपना बिजनेस बनाना है, अभी इंडिया में क्या है, लोगों को यही नहीं पता कि अगर मैं इंडिविजुअल हूँ, कोई बिजनेस कर रहा हूँ तो मेरी प्रोप्राइटरशिप बन गई है।
Okay
The moment I start my business and I am a proprietorship, तो वो I am a individual, then proprietorship आपकी बन गई है, आपको कहीं रजिस्टर कराने की कोई ज़रूरत नहीं है।
ओके
लोगों को यही बेसिक नॉलेज नहीं पता होती, लेकिन जब हम करंट अकाउंट खोलने जाते हैं तब वो हमसे मांगता है। तो कोई भी एक रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, चाहे आप लेबर शॉप एस्टेब्लिशमेंट कर लीजिए, लेबर एक्ट में रजिस्टर कर लीजिए या जी एस टी ले लीजिए, लेकिन प्रोपराइटरशिप कहीं रजिस्टर कराने की ज़रूरत नहीं है।
ओके
तो अगर आप बिल्कुल बेसिक लेवल से स्टार्ट करना चाहते हैं, आप इंडिविजुअल हैं, तो आप सीधा बिजनेस स्टार्ट कर दीजिए।
ओके, सीधा बिजनेस स्टार्ट कर सकते
दूसरा है कि आप किसी को पार्टनर साथ में रख के करना चाहते हैं,
हैं, मतलब अगर हम सीधा बिजनेस स्टार्ट करें, इंडिविजुअल की अगर मैं बात करूं तो आ, लोगों को ऐसा लगता है कि आ, या तो मिसकंसेप्शन हो सकता है कि जी एस टी लेना कंपलसरी है, अगर आपने जी एस टी ले लिया मतलब आप एक बिजनेसमैन बन गए, आपने अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया।
मेरे को नहीं, ऐसा नहीं है, जी एस टी लेना कंपलसरी नहीं है, टर्नओवर बेस्ड है।
ओके
एक स्पेसिफिक टर्नओवर है अलग अलग स्टेट की। हमने तीन इंडिया को तीन जगह डिवाइड करा है जी एस टी पर्पज से।
हम्म ओके
पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर जगह का टर्नओवर गवर्नमेंट ने डिसाइड करी है, अगर ये टर्नओवर आपकी क्रॉस करेगी तब आपको जी एस टी लेना है। मैं अपना दिल्ली में, हम यू पी में, हम यहीं का बताती हूँ।
हम्म ओके हम्म
यहाँ पर अगर आप गुड्स सेल कर रहे हैं तो चालीस लाख आपकी इनिशियल लिमिट है फॉर Same state.
ओके
अगर आप इंटर स्टेट कर रहे हैं तो कोई भी आप अगर एक रुपए का भी सेल आपकी हो रही है तो you have to apply for G S T.
हम्म। Okay.
लेकिन जहां आप सेम स्टेट की बात कर रहे हैं, आपका आउट ऑफ स्टेट नहीं जा रहा, तो आप गुड्स चालीस लाख तक बेच सकते हैं, आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है जी एस टी की,
हम्म। मतलब आप यू पी में ही अगर काम कर रहे हो, चालीस लाख से कम की आपकी सेल है, तो आपको जी एस टी की ज़रूरत नहीं है।
जी एस टी लेने की ज़रूरत नहीं है।
ओके।
या आप कोई सर्विस प्रोवाइडर हो तो आपकी सर्विस अगर सेम स्टेट में है और बीस लाख रुपए से नीचे आपकी टर्नओवर है तो आपको जी एस टी लेने की ज़रूरत नहीं है, आप प्रोप्राइटरशिप ही क्रिएट कर चुके हो।
हम्म। नहीं। Okay okay. और मान लो इंडिविजुअल कोई सिंगल पर्सन नहीं है, दो चार लोग इकट्ठा करना चाहते हैं, दो दोस्त लोग मिलकर करना चाहते हैं, तो उसका क्या क्राइटेरिया होता है, किस तरह कर सकते हैं?
अ, जो बिजनेस है वो ना एक दो जगह रजिस्टर होता है, एक एम सी ए में रजिस्टर होता है, ठीक है।
ओके।
एम सी ए में रजिस्टर करने के लिए आपको प्राइवेट लिमिटेड का ऑप्शन चूज कर सकते हो। आप सिंगल पर्सन है तो वन पर्सन कंपनी में जा सकते हो, या आप लाइबिलिटी अपनी लिमिटेड करना चाहते हो और पार्टनरशिप बनाना चाहते हो तो आप एल एल पी में जा सकते हो।
ओके। एल एल पी मतलब
L L P is limited liability partnership firm. एक नॉर्मल पार्टनरशिप होती है जहाँ हमें कहीं रजिस्टर कराने की ज़रूरत नहीं होती, ऑल्दो ये रजिस्टर्ड भी होती है और अनरजिस्टर्ड भी होती है, उसको पार्टनरशिप फर्म बोलते हैं।
ऐसा क्यों, मतलब रजिस्टर भी होती है और
हाँ, एक एग्रीमेंट अगर हमने आम आप बिजनेस करना चाहते हैं, हमने एक एग्रीमेंट कर लिया, नॉर्मल एग्रीमेंट, उसको कहीं रजिस्टर नहीं कराया, एक म्यूचुअल एग्रीमेंट हमने कर लिया, तो हमारी पार्टनरशिप फर्म फॉर्म हो गई, एक Third entity बन चुकी है।
डन। राइट। राइट। हम्म। Okay. Hmm.
उसके लिए पैन अप्लाई करना है तो आप और मैं इंडिविजुअल हैं, वो third entity that is different from us, ये है।
Okay, got it. Hmm.
लेकिन अगर आपको बड़े लेवल पे काम करना है तो आप एम सी ए में रजिस्टर करा सकते हो, वहाँ पे आपकी हमारी लायबिलिटी लिमिटेड होगी, कहाँ तक वो हमारी लायबिलिटी फिक्स करते हैं हम, वो एक एग्रीमेंट हमें एम सी ए में करना है रजिस्टर, और आप एल एल पी फॉर्म करते हो फिर वहाँ पे, दोनों में फ़र्क है।
Hmm. Okay okay.
यहाँ हमें कहीं रिपोर्ट नहीं करना, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करनी है, नॉर्मल पार्टनरशिप फर्म है।
ठीक है। ठीक है।
यहाँ पे हमारे आर ओ सी के भी एनुअल कंप्लायंसेस होंगे एल एल पी में, ठीक है।
ओके। ओके। हम्म।
तो ये पार्टनरशिप हो गई, दो तरह की पार्टनरशिप हो गई कि नॉर्मल एग्रीमेंट के थ्रू आप कर सकते हो, दूसरा आप आर ओ सी में रजिस्टर करा सकते हो।
ठीक है। आर ओ सी में, ठीक है।
ओ पी सी भी इसी तरह, प्रोपराइटरशिप आप कहीं रजिस्टर नहीं कर रहे हो, नॉर्मल चल रहे हो, सिर्फ इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हो, तो आपकी प्रोपराइटरशिप है। अगर उसको आप एम सी ए में रजिस्टर कराना चाहते हैं, बड़े लेवल पे थोड़ा काम करना चाहते हैं, तो आपकी ओ पी सी बनती है, one person company.
Okay.
Proprietorship में आपको कहीं नाम सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, जो आपके दिल में आ रहा है नाम आपको मिल जाएगा, अनलेस अनटिल आप ब्रांड नहीं बनाना चाह रहे हैं उसको।
ओके, प्रोप्राइटरशिप में मिल सकती है कोई भी, जो भी आप नाम नाम रखना चाहोगे।
जो भी जो भी आप नाम दिमाग में आए आप चूज कर सकते हो।
ओके। और अगर सेम नाम की कंपनी कोई दूसरी होती है तो?
प्रोपराइटरशिप में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
कोई फर्क नहीं पड़ता।
आप ट्रेडमार्क लोगे आपको तब फ़र्क पड़ेगा, या आप कंपनी फॉर्म करोगे, आप आर ओ सी में जाएंगे एम सी ए में, तब वो नाम सर्च होता है
हम्म हम्म बट अगर कोई बिजनेस स्टार्ट करेगा, प्रोप्राइटरशिप भी अगर कोई स्टार्ट करेगा तो वो वही चाहेगा ना, बिजनेस तो सभी अपना बढ़ाना चाहते हैं, तो वो भी उसको ब्रांड बनाना चाहेगा। आज उसने कोई भी नाम कॉपी कर लिया, बाद में तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है ना उसको।
डेफिनेटली। फिर अगर आप ये चाहते हो मेरा नाम यूनिक हो तो आपको ब्रांड आज ही से लेकर चलना पड़ेगा। आप ये सोचो मैंने ये यूनिक नाम रख लिया है, अभी मैं इसको कहीं रजिस्टर नहीं कराता, लेकिन मैंने यूनिक नाम फाउंड कर लिया, मैं बिजनेस रन कर रहा हूँ, मैंने कहीं रजिस्टर नहीं कराया।
हम्म ओके ओके
हो सकता है आपका नाम देख के कोई और बना ले, कोई और रजिस्टर कर ले।
हम्म ओके ओके तो उस पर क्या ट्रेडमार्क लेना होता?
तो यहाँ हाँ, ट्रेडमार्क लेकर आप उसको फिक्स कर सकते हैं। अगर आप आर ओ सी में जाएंगे और ट्रेडमार्क दोनों चीज़ें कर लीजिए तो आपका वो परमानेंट आपका नाम हो जाएगा।
हम्म ओके ओके सो अगर हम प्राइवेट लिमिटेड में जाते हैं या फिर एल एल पी में जाते हैं तो कुछ क्राइटेरिया ऐसा भी होता है कि डायरेक्टर दो तीन होने वाले हैं या एक पर्सन कर सकता है उसको?
प्राइवेट लिमिटेड में मिनिमम हमें दो डायरेक्टर की रिक्वायरमेंट होती है।
ओके हम्म
इसी तरह एल एल पी में भी आपको दो पार्टनर की ज़रूरत होती है minimum minimum.
दो पार्टनर की। Okay.
One person company में आप सिंगल डायरेक्टर के साथ कर सकते हो, बट उसमें भी एक नॉमिनी की आपको ज़रूरत होती है।
हम्म नॉमिनी कोई भी हो सकता है, फैमिली में भी कोई।
नॉमिनी कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। उसका डायरेक्टर एक होगा, उसका नॉमिनी कोई और बनेगा, ठीक है।
ओके ओके
दूसरा, इसमें ना ईयरली कंप्लायंसेस बढ़ जाते हैं एम सी ए में।
एम सी ए में, राइट।
आप एज अ नॉर्मल प्रोपराइटरशिप या पार्टनरशिप करते हो तो आपको I T R file करनी है, that's enough, ठीक है।
That's okay.
जी एस टी है जो भी है वो that's different thing. लेकिन आर ओ सी में अगर जाते हो तो आर ओ सी के कंप्लायंस भी आपको एडिशनली फाइल करने पड़ेंगे।
Hmm okay.
कोई प्राइवेट लिमिटेड है तो आपको इनिशियल लेवल से ही उसका ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ेगा, जो भी annual compliance income tax plus R O C करना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे भी थोड़ा फ़र्क होता है।
hmm
आप इनिशियल लेवल पे अगर चाहते हो मैं प्रोपराइटर हूँ, मैं बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में नहीं आना चाहता क्योंकि मेरा अभी बिजनेस छोटा है, तो आप नॉर्मल I T R file करके जा सकते हैं रादर देन आप ओ पी सी करें,
hmm या राइट। सो अगर किसी को बिजनेस स्टार्ट करना, कोई इंडिविजुअल है तो नॉर्मली वो बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। जब उसकी सेल्स बढ़ जाएगी, चालीस लाख के आसपास हो जाएगी या उससे ऊपर जाने लगे, तो वो जी एस टी ले सकता है।
जी एस टी ले सकते हैं।
ओके। और एम एस एम ई जो रजिस्ट्रेशन होता है वो बिजनेस के लिए बहुत ज़रूरी होता है स्टार्टिंग फेज में।
एम एस एम ई गवर्नमेंट ने ना ये एक बिजनेसमैन के लिए कह सकते हो एक गिफ्ट है, गिफ्ट है गवर्नमेंट की तरफ से।
गिफ्ट है गवर्नमेंट की तरफ से।
वो इसलिए कि एम एस एम ई अगर आप रजिस्टर हैं तो आपको लोन इजीली मिलता है।
ओके ओके
अगर अभी हमारा छोटा बिजनेस है, आप उसको ग्रो करने के लिए आपको फंड्स की ज़रूरत होती है, तो एम एस एम ई बैंक्स का क्राइटेरिया होता है उनको एम एस एम ई को लोन देना ही है।
राइट। हम्म
बैंक को इंस्ट्रक्शन दी हुई है गवर्नमेंट ने कि आप लोन दोगे, तो उनके लिए जो प्रोसीजर है वो भी इजी है।
हम्म एम एस एम ई वालों के लिए।
एम एस एम ई के लिए अगर आप M S M E register, plus आपको इजीली लोन मिल जाता है,
हम्म। ओके, ये तो बहुत बड़ा गिफ्ट है।
ये तो बहुत बड़ा गिफ्ट है। और दूसरा एम एस एम ई, अभी ऑडिट में भी हमें एम एस एम ई को मेंशन करना है कि हमारा जो क्लाइंट है उसके एम एस एम ई कितने वेंडर हैं।
हम्म। ओके।
अगर वो पेमेंट उनको टाइमली नहीं करता है, स्पेसिफाइड टाइम है, तो फिर उसका वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे एक्सपेंसेस।
ठीक है।
डिस्क्वालीफाई होने का मतलब है कि उसको एक्सपेंस नहीं मिलेंगे, उसको टैक्स ज़्यादा पे करना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म।
अगर ये पॉइंट है तो जो एम एस एम ई के साथ डील कर रहे हैं वो डेफिनेटली सोचेंगे कि मैं पेमेंट टाइमली करूँ।
टाइम पे पेमेंट कर दूँ। ओके।
तो ये भी एक एम एस एम ई रजिस्टर कराने का प्लस पॉइंट है कि आप जिससे डील कर रहे हैं वो आपको टाइमली पेमेंट करेगा।
हम्म। टाइमली पेमेंट करेगा, वरना उसको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा गवर्नमेंट को, राइट?
हाँ, गवर्नमेंट को टैक्स के रूप में उसको ज़्यादा पे करना पड़ेगा।
यस यस यस। अच्छा, आपने जो ये मुझे बिजनेस एंटिटीज बताई हैं, डिफरेंट डिफरेंट एंटिटीज, इनका जो टैक्स होता है सबका सेम होता है या कुछ कम, किसी का कम होता है किसी का ज़्यादा?
आ, नहीं, सभी का टैक्स रेट अलग होता है। अगर हम प्रोपराइटर की बात करें तो नॉर्मल स्लैब जो हमारा होता है, इंडिविजुअल स्लैब, उसमें हमें टैक्स देना होता है। इनिशियली ढाई लाख पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो आपने जी एस टी ले लिया, आपने बिजनेस रजिस्टर करा दिया, तो ये नहीं है कि अब आप उस पर थर्टी परसेंट टैक्स दोगे, नहीं, वो एक इंडिविजुअल का टैक्स स्लैब लगेगा उस पर।
हम्म हम्म। क्या स्लैब क्या होता है?
स्लैब है हमारा, एक तो न्यू स्कीम ओल्ड स्कीम आ गई है टैक्सेस में भी। मैं ओल्ड स्कीम का बता देती हूँ।
मतलब कितने लाख का स्लैब है?
ढाई लाख तक जीरो टैक्स है।
ओके।
पाँच लाख तक आपको ढाई से पाँच लाख का जो गैप है उस पर पाँच परसेंट टैक्स देना है।
ओके, प्रॉफिट पे होता है या सेल्स पे होता है ये टैक्स?
लेकिन ये प्रॉफिट पर होगा। अगर आप बिजनेस की बात करें तो प्रॉफिट पर होगा।
प्रॉफिट पे होता है।
जितना भी आपका प्रॉफिट निकल कर आ रहा है, अगर ढाई लाख तक का आपका प्रॉफिट है तो आपको कोई टैक्स नहीं देना है।
हम्म। अगर मुझे मैं पाँच लाख मैंने मेरा प्रॉफिट हुआ है तो पाँच लाख का मुझे पाँच परसेंट
नहीं, पाँच लाख का पाँच परसेंट नहीं देना होगा। ढाई लाख तक आपके एग्जेम्प्ट है, ढाई लाख से ऊपर जीरो है।
जीरो है हमारा, ठीक है।
ढाई लाख से ऊपर आप जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपका पाँच लाख है, तो वो ढाई से पाँच यानी एडिशनल ढाई लाख पे आपको पाँच परसेंट देना है,
हम्म। राइट। एडिशनल, ओके ओके, मतलब जो ऊपर का ढाई लाख है उसका ही पाँच परसेंट देना होगा।
उस पर पाँच परसेंट देना है। अगर आपकी जो इनकम है वो पाँच लाख से बिलो ही है, अभी पाँच लाख टच नहीं किया है, तो उसमें भी गवर्नमेंट आपको सत्तासी ए में डिडक्शन दे देते कि जितना भी टैक्स बन रहा है सब आपके लिए माफ़ है।
ओके। हम्म हम्म। Okay okay.
लेकिन जहाँ आपकी इनकम पाँच लाख से ऊपर जाती है तो ये जो हमें रिबेट मिला है ये हट जाता है।
ऊपर जाते। हम्म
तो आपका जो पाँच परसेंट ढाई लाख पे लग रहा था वो भी देना है, और पाँच लाख से ऊपर दस लाख तक जितनी भी आपकी इनकम है उस पर बीस परसेंट देना है।
हम्म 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 हम्म। ओके, तो सभी स्लैब स्लैब्स बनाए हुए हैं ये?
स्लैब है ढाई से पाँच, पाँच से दस, दस से बीस, ये ओल्ड स्कीम का मैं आपको बता रही हूँ, ओल्ड रिजाइम बोलते हैं टैक्स का।
Okay okay okay. Hmm
तो ढाई लाख तक जीरो, एडिशनल ढाई लाख पे पाँच परसेंट, पाँच लाख से दस लाख का जो गैप है यानी एडिशनल फाइव लाख पे twenty and above ten thirty percent.
hmm hmm got it. Okay okay.
ये प्रोपराइटर का रेट है। उसके बाद पार्टनरशिप का फ्लैट थर्टी परसेंट लगता है, L L P पे भी थर्टी परसेंट लगता है।
Thirty percent.
जो हमारा नेट प्रॉफिट निकल कर आएगा Sales में से एक्सपेंसेस माइनस करने के बाद जो प्रॉफिट निकल कर आता है उस पर आपको थर्टी परसेंट देना है।
Okay. हम्म। अगर मेरी कंपनी पचास लाख कमा रही है तो उसका थर्टी परसेंट मुझे पे करना होगा।
कंपनी कंपनी का अलग है, ये पार्टनरशिप का या एल एल पी का मैं आपको बता रही हूँ। कंपनी के रेट हैं बाईस परसेंट भी है, पच्चीस परसेंट भी है, थर्टी परसेंट भी है।
अलग अलग उसके स्लैब्स वाइज।
स्लैब नहीं है, क्राइटेरिया दिए हैं गवर्नमेंट ने। अगर particular ये क्राइटेरिया में फॉल करते हो तो आप ट्वेंटी टू परसेंट दोगे, इस क्राइटेरिया में तो पच्चीस percent दोगे, इस तरह से है।
Okay okay okay. थर्टी परसेंट है वो।
थर्टी परसेंट मतलब कंपनी का क्राइटेरिया है, मैंने मैं ये क्राइटेरिया फॉलो कर रही हूँ, को टर्नओवर बेस्ड है, तो अगर उसमें आप हो तो बाईस परसेंट देना है, पच्चीस परसेंट है, थर्टी परसेंट।
हम्म ठीक है। ठीक है। ओके।
लेकिन एल एल पी है या पार्टनरशिप फर्म है उन पर फ्लैट थर्टी परसेंट है ऑफ प्रॉफिट।
थर्टी परसेंट पे करने होगा उनका tax.
हाँ जी।
Okay.
एक अभी आपसे बात करते करते मेरे को याद है, एक और होता है एच यू एफ बनाते हैं, H U F, Hindu undivided family.
H U F. Okay okay
जैसे कोई बिजनेस, ये मुस्लिम्स के लिए नहीं है, अदर Then Muslims के लिए है, जो हिंदूज हैं उनके लिए है ये, तो सिर्फ हिंदूज के लिए है।
okay. सिर्फ हिंदूज के लिए है। ओके। हम्म
तो उसमें जैसे ही आप किसी बिजनेस में एंटर होते हो, आप हो, दादाजी हैं, उनके बच्चे हैं, तो ये सारे एक बिना एग्रीमेंट के एक एच यू एफ बन जाती है।
हम्म। ओके। ओके।
इवन if आपने कोई आपस में एग्रीमेंट नहीं करा, फॉर एग्जांपल आपके पांच लोग हैं, इंडिविजुअली आप पांच लोग हो, तो आप एक छठा एंटिटी क्रिएट हो जाती है एच यू एफ।
ठीक है।
आपको इंडिविजुअल ढाई ढाई लाख का एग्जेम्पशन मिल रही है और उसको भी एक पर्टिकुलर स्लैब मिल रहा है, तो आप एडिशनल ढाई लाख कमा रहे हो without paying any tax.
ओके। ठीक है। ओके। हम्म। तो ये तो काफ़ी बेनिफिशियल है नॉन मुस्लिम्स के लिए।
बेनिफिशियल है। हाँ, हिंदू हिंदूज के लिए, तो उनके लिए हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली एक नई एंटिटी क्रिएट हो जाती है।
नहीं, I think सिर्फ हिंदूज के लिए। ओके। हम्म
आपको कोई एग्रीमेंट नहीं है, कुछ नहीं करना, बस एक पैन नंबर अप्लाई करना है।
हम्म
तो आप पाँच कमा पांच लोग रहे हो और एग्जेम्पशन छह लोगों की ले रहे हो।
हम्म। I think काफ़ी लोगों को पता भी नहीं होगा ये इस चीज़ के बारे में, एच यू एफ के बारे में। सो, जो इस कैटेगरी में लाई करते हैं तो यार ज़रूर अपना बिजनेस और बढ़ाएं। फ्रीलांसर्स होते हैं, अगर मैं फ्रीलांसर्स की बात करूं, फ्रीलांसर जो अर्न करते हैं उनको भी टैक्स पे करना होता है या उनको भी कोई रजिस्ट्रेशन चाहिए जो भी वो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं?
फ्रीलांसर को भी आप एज अ प्रोपराइटर ही देख सकते हैं,
ओके।
उन पे भी सेम वही लगता है। बिजनेस रजिस्टर कराने की कहीं ज़रूरत नहीं है। स्टिल आप अगर out of state service provide कर रहे हो और आपकी लिमिट ट्वेंटी लाख से एक्सीड कर रही है तो डेफिनेटली आपको जी एस टी लेना पड़ेगा। लेकिन कोई मैंडेटरी कंप्लायंस ज़रूरी नहीं है, आप रजिस्टर करोगे तभी आप बिजनेस कर पाओगे। ये टर्नओवर बेस्ड है।
और मैम जो फ्रीलांसर्स बाहर की बाहर के लिए काम करते हैं, मतलब इंटरनेशनल वर्क करते हैं यू एस के लिए, एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज या एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स की अगर हम बात करें जो दूसरी कंट्रीज़ को भेजते हैं वो लोग, तो उनके लिए क्या क्राइटेरिया, उनका भी टैक्स कटता है या फिर उनके लिए टैक्स नहीं है?
अगर हम जी एस टी की बात करें तो जैसा मैंने पहले बताया था, अगर हम सेम स्टेट में अपनी सर्विस या गुड्स दे रहे हैं तो वो लिमिट इंडिया में with in single state, आप दिल्ली में हैं या यू पी में हैं तो विद इन यू पी आप सेल कर रहे हैं गुड्स या सर्विस, तो वो ट्वेंटी और फोर्टी की लिमिट लगेगी।
इंडिया में state, डन, राइट,
वंस आपने स्टेट क्रॉस किया या आपने कंट्री क्रॉस करी, जैसे आप एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस की बात कर रहे हैं, एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस में आपको जी एस टी लेना मैंडेटरी है, लेकिन export of service is exempt from G S T.
हम्म ठीक है, ओके, ठीक है,
आपको जी एस टी पे नहीं करना बट कंप्लायंस करना है। आपको जी एस टी के लिए अप्लाई करना है बट जी एस टी लगेगा नहीं।
ओके। अगर
गवर्नमेंट को नॉलेज होनी चाहिए कि ये पर्सन एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस कर रहा है, इतनी सर्विस या गुड्स उसने बाहर इंडिया से भेज दी हैं, बट गवर्नमेंट चार्ज नहीं करेगी क्योंकि एग्जेम्प्ट होता है एक्सपोर्ट।
ओके अगर मैं फ्रीलांसिंग कर रहा हूँ और यू एस के लिए वर्क कर रहा हूँ, कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो मुझे जी एस टी लेना ज़रूरी कंपलसरी है ताकि मैं दिखा सकूँ कि मैं एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस कर रहा हूँ, बट टैक्स नहीं लगेगा कोई।
डेफिनेटली डेफिनेटली जी एस टी नहीं लगेगा उस पर, बट आपको जी एस टी लेना ज़रूरी है, आपको उसकी रिटर्न फाइल करनी ज़रूरी है।
ओके, हम्म
जी एस टी में क्या होता है, अगर आपकी कोई पर्टिकुलर मंथ या क्वार्टर में कोई सेल नहीं हुई, आपके नील रिटर्न है, स्टिल आपको फाइल करना है, क्योंकि उनके पास रिपोर्ट चली जाती है कि इस पर्सन का इस मंथ में कोई सेल नहीं गया, गवर्नमेंट को पता होना ज़रूरी है।
हम्म गवर्नमेंट को पता होना ज़रूरी है कि कितना। ओके, फाइन,
तो ये एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस गवर्नमेंट ने एग्जेम्प्ट करा है, बट कंप्लायंस कराना ज़रूरी है, रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी है, रिटर्न भरना ज़रूरी है, आपकी पॉकेट से कुछ नहीं जाएगा।
ओके। uh, कुछ uh, ऐसा भी होता है कि जो जो भी हम इनकम, जो भी हम अर्निंग करते हैं किसी भी कंपनी से करते हैं या जो भी हमारे सोर्स होते हैं इनकम के, तो कंपनीज क्या करती है ना, uh, कुछ percent five five to ten percent कुछ कट करके ना गवर्नमेंट को पे करती है, इसको टी डी एस बोलते हैं, राइट।
टी डी एस, राइट।
सो जो बिजनेस करते हैं उनको, जिनको नॉलेज है उनको पता है कि कैसे टी डी एस वापस आना, कैसे फाइल करना हो। बट जो जॉब करते हैं ना, करता उनका भी है, बट उनको नहीं पता कि कैसे फाइल करना, कैसे वो वापस आएगा, उनको ये भी नहीं पता कि वापस आएगा भी, टी डी एस वापस भी लेना, तो उसका क्या क्राइटेरिया, कैसे फाइल करें, कैसे हम टी डी एस रिटर्न मतलब ले सकते हैं वापस।
हाँ, ये ना जितने भी एम्प्लॉयर हैं या कोई भी बिजनेसमैन है वो डील कर रहे हैं एक दूसरे से, तो गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया है कि आप अगर कॉन्ट्रैक्ट सर्विस है आपकी तो आपको वन नाइन्टी फोर सी में डिडक्ट करना है, ठीक है, या फिर आप किसी को रेंट पे कर रहे हो तो वो भी आपको उसका डिडक्ट करना है।
हम्म ओके
सबके स्पेसिफिक criteria लिमिट्स हैं, वो हम Limits अभी नहीं बता रहे हैं, टॉपिक बहुत वास्ट हो जाएगा।
okay okay right. हम्म
अब सैलरी में है, अगर आपकी सैलरी पे टैक्स बन रहा है तो डेफिनेटली एम्प्लॉयर काटेगा टी डी एस। उसको रिफंड लेने का तरीका ये, आप I T R file करो, आप कैलकुलेट करो, इन केस आपका टैक्स एक्सेस कटा हुआ है तो आपको डेफिनेटली रिफंड मिलेगा। इसी तरह बिजनेसमैन का अगर किसी का टी डी एस कट हो रहा है और जब अपनी वो रिटर्न भरेगा, अगर उसने एक्सेस टी डी एस deduct हो गया है तो I T R file करते वक्त आपको रिफंड डेफिनेटली मिलेगा, तो सारा मिलेगा, सारा आपको।
पूरे साल में जितना भी टी डी एस कटा सारा एक साथ मिल जाएगा।
अगर आप इंडिविजुअल हो, थर्टी फर्स्ट जुलाई आपकी डेट होती है तो उसके बाद आप फाइल करेंगे, थर्टी फर्स्ट से पहले फाइल करेंगे तो डेफिनेटली सारा रिफंड आपको मिलेगा जितना आपका बन रहा है।
हम्म कैसे फाइल, कैसे मतलब किस तरह फाइल करना होगा, क्या करना होगा फाइल करने के लिए, I T R file कैसे करेगा एक जॉब वाला पर्सन?
जॉब वाले पर्सन के लिए अगर उसकी सिर्फ सैलरी इनकम है तो वो खुद भी फाइल कर सकते हैं या किसी expert की एडवाइस भी ले सकते हैं।
Okay
अगर उनको थोड़ा इस फील्ड में नॉलेज है तो आप अपना पोर्टल लॉगिन करके आप खुद भी फाइल कर सकते हैं।
okay, कौन सा पोर्टल प्लीज बताइए।
Income tax e filing portal, income tax e filing portal पर आप अपने पेन से लॉगिन कर सकते हैं, पासवर्ड रीसेट करके।
Okay okay,
password है ठीक है, नहीं है तो आप उसको रीसेट करिए, लॉगिन करिए। अगर आपको थोड़ी नॉलेज है तो आप कर सकते हैं या फिर किसी एक्सपर्ट की एडवाइस ले सकते हैं, तो वो आपका टैक्स कैलकुलेट करेंगे।
एक्सपर्ट की एडवाइस ले सकती हूँ। Okay
इन केस आपका एक्सेस है तो डेफिनेटली वो वापस आएगा।
ma'am, can you suggest some profitable businesses in India के अभी मैं कौन से ऐसे बिजनेस स्टार्ट करें जो लोग करने वाले हैं, जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल हों या अभी मार्केट में सबसे ज़्यादा चलने वाले हैं?
हम्म, अब बिजनेस का बिल्कुल चेंज हो गया है। जो पहले हम बिजनेस करते थे अब वो नहीं रहे हैं। अब लॉकडाउन के बाद से तो सिनेरियो बिल्कुल ही चेंज हो गया है।
बिल्कुल पूरा चेंज हो गया, राइट।
अब लॉकडाउन के बाद लोग प्रेफर करते हैं सब चीज़ ऑनलाइन, फिजिकल प्रेजेंस कम हो गई है।
हम्म हम्म
तो इसके लिए जो मेरे को लगता है जो फर्स्ट मैं दूंगी, क्योंकि ब्लॉगिंग वगैरह आजकल बहुत ज़्यादा यूट्यूब चल गया है, वो सारी चीज़ें हैं, ऑनलाइन शॉपिंग चल गई है। जो पहले एक सौ बीस मिलियन शॉपर्स थे, अब स्टडी आई है कि दो हज़ार पच्चीस में ये दो सौ बीस मिलियन के अप्रॉक्स शॉपर्स बढ़ जाएंगे।
okay
तो लोग प्रेफर कर रहे हैं कि ऑनलाइन उनकी बिजनेस की प्रेजेंस ज़्यादा हो। तो मेरे हिसाब से वेबसाइट डेवलपर का business बोल सकते हैं आप, बहुत नंबर वन पे एक मेरे को ये लगता है Web developer का बिजनेस, क्योंकि जितने भी बिजनेसमैन हैं, चाहे वो छोटे हैं बड़े, वो सब अप्रोच करेंगे कि उनकी वेबसाइट हो।
right, okay okay okay, web development. हम्म हम्म बिल्कुल।
एक एडोब की अभी रिसेंटली एक स्टडी आई है जिसमें उन्होंने ये पता लगाया कि अड़तालीस परसेंट लोगों को ये लगता है कि अगर बिजनेस की वेबसाइट अच्छी है तो उसकी क्रेडिबिलिटी बढ़ रही है, उसकी रिलायबिलिटी बढ़ रही है।
हम्म exactly.
तो जितने भी बिजनेसमैन हैं, चाहे छोटा है बड़ा है, वो वेबसाइट अपनी बनाने के लिए अप्रोच करेंगे। तो एक ये बिजनेस आपका अच्छा हो सकता है।
हम्म
दूसरा, गवर्नमेंट ने अभी पॉलिसी बनाई है make in India build in India.
okay, yes.
इसमें क्या है, अभी इंडिया में इम्पोर्ट हो रहा है स्टील का बहुत ज़्यादा, मैन्युफैक्चरिंग कम है, हम ज़्यादातर स्टील इम्पोर्ट करते हैं।
मैन्युफैक्चरिंग बहुत कम है। हम्म
तो जब गवर्नमेंट ये स्कीम लेकर आई है make in India build in India, तो गवर्नमेंट लोगों को बोल रही है कि आप इंडिया में मैन्युफैक्चर करो।
हम्म
तो स्टील यहाँ पर आप ये बिजनेस, स्टील का बिजनेस यहाँ बढ़ सकता है,
ओके ओके,
uh, क्योंकि सब ई वी हो रहा है आजकल, ये सारी चीज़ें ई वी है, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक पर ज़्यादा जोर है,
एग्जैक्टली, सारी चीज़ें, यस। हम्म हाँ, सारे व्हीकल भी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक में ही शिफ्ट हो रहे हैं सारे।
इलेक्ट्रिकल, हाँ तो इलेक्ट्रिक पे जोर है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल आ रहे हैं।
हम्म
तो एक अगर आप छोटे में स्टार्ट करना चाहते हैं तो बैटरी का बिजनेस मुझे लगता है, इलेक्ट्रिक बैटरी का, हाँ वो अच्छा हो सकता है, क्योंकि जब ज़्यादा कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाएंगी तो उनको बैटरी की ज़रूरत होगी।
हम्म इलेक्ट्रिक बैटरी का। ओके। हम्म
तो आप उसका कोई पार्ट या बैटरी आप अगर करते हैं किसी बड़े लेवल पे या छोटे लेवल पे, तो वो एक प्रॉफिटेबल हो सकता है।
राइट। हम्म
दूसरा ये रियल एस्टेट का बिजनेस, रियल एस्टेट का बिजनेस अगर बढ़ेगा तो दूसरा इसके बाद इंटीरियर डेकोरेटर, क्योंकि आजकल क्या सोसाइटीज़ बन रही हैं,
ओके। हम्म, और सारे काम एक दूसरे से पूरे डिपेंडेंट है, हम्म, एक से इंटरकनेक्टेड।
सारे एक दूसरे से रिलेटेड हैं। अगर रियल एस्टेट बढ़ेगा तो डेफिनेटली सोसाइटीज़ बन रही है, लोगों को अच्छा घर में रहने का, ज़्यादातर लोग चाहते हैं हम अच्छे घर में रहें, तो जो बड़े बड़े बिल्डर हैं वो सोसाइटी बना रहे हैं, वो इंटीरियर डेकोरेटर को हायर करते हैं कि आप हमारा घर डिज़ाइन करिए, सो that उनकी भी सेल बढ़े और इंटीरियर डेकोरेटर की भी हो रही है।
हम्म हम्म, सही बात, राइट। डिजाइन करो, राइट। हम्म
साथ साथ बिल्डिंग मटेरियल का भी बढ़ सकता है बिजनेस, मेरे को लग रहा है।
हम्म।
अगर आप बिल्डिंग मटेरियल सप्लायर हैं तो आगे आने वाले साल में, क्योंकि हमारी इकोनॉमी अब ट्रिलियन में जाएगी, five trillion बोला है, तो वो तो उसके साथ साथ कहाँ से बढ़ेगा, इन्हीं सब चीज़ों से, इन्हीं सब चीज़ों में अगर आप आएंगे तो डेफिनेटली आप ग्रो करेंगे।
Yes, right, five trillion. हाँ,
आजकल एक फैशन है ऑर्गेनिक का, ऑर्गेनिक खाना खाएंगे, organic vegetable, organic food, तो Organic farming का भी मेरे को लग रहा है अच्छा स्कोप हो सकता है अगर आप एग्रीकल्चर लाइन में जाना चाहते हैं तो।
ऑर्गेनिक. Okay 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 okay, right. हाँ एग्जैक्टली, काफी काफी ट्रेंड में ये चीज आ रही है कि जो चीज स्टार्टिंग में पहले कभी खाया करते थे लोग, वापस से वही चीज आ रही है कि भाई अब तो एक ऑर्गेनिक चाहिए सारी चीजें, because जो अभी हम रेगुलर रूटीन में जो चीज खाते हैं ना वो बहुत नुकसान कर रही है और लोगों को धीरे धीरे समझ आ रहा है।
काफ़ी ट्रेंड में है, ऑर्गेनिक चाहिए तो आप समझ आ रही है।
ओके, तो फार्मिंग का भी एक काफी
तो ये जहाँ लोगों को ये समझ आई है तो वहाँ उनका ऑर्गेनिक की तरफ वो थोड़ा सा झुकाव उनका बढ़ गया है।
हम्म।
तो मेरे को लगता है ऑर्गेनिक, अगर आप एग्रीकल्चर फील्ड में जाते हैं तो ऑर्गेनिक फार्मिंग भी एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है।
तो एक सीए का क्या रोल होता है एक बिज, किसी भी बिजनेस की ग्रोथ में एक सीए का क्या रोल होता है?
C A I think play a very important role. कोई भी बिजनेस है उसका मार्केट में क्या प्रेजेंस है, उसकी मार्केट में क्या डिमांड है, कितना सप्लाई है, कहाँ सप्लाई करना है, तो वो एक मार्केट एनालाइज सीए कर लेता है। कोई भी बिजनेस है तो उसकी मार्केट एनालिसिस भी कर सकता है। दूसरा, आपका इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र भी बन सकता है, फाइनेंशियल प्लानर बन सकता है।
हम्म
आप अगर आप कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, ठीक है, वो आपको एडवाइस कर सकता है कि आपको इसके लिए कितना प्रोडक्ट परचेज करना है। आप अगर बल्क में परचेज कर रहे हो और आपकी सेल इतनी नहीं है तो आप अपना पैसा ब्लॉक कर रहे हो, तो एक सीए आपको ये भी एडवाइस करना है कि आपको कितना पैसा किस चीज़ में कहाँ लगाना है।
हम्म
आप ज़्यादा एक्सेस ब्लॉक तो नहीं कर रहे, आप रॉ मटेरियल परचेज कर रहे हैं, राइट, तो वहाँ भी आपका सीए एक एडवाइस कर सकता है कि आपको पर्टिकुलर इस सेल के लिए कितने प्रोडक्ट को परचेज करने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म। ऐसा लगता है बिजनेसेस बिजनेसमैन को या फिर लोगों को कि सीए एक लायबिलिटी है, is it right?
बिल्कुल सही कहा। काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि सीए लायबिलिटी है, वो इसलिए कि आप सीए को अपॉइंट करते हो तो आप ये देखते हो मेरे को इसको इतना पे करना पड़ेगा, ये मेरे लिए खर्चा मैंने बांध लिया है, लेकिन एग्जैक्टली में ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म
एक्चुअल में क्या है कि सीए आपको बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको इंटरेस्ट अगर वो सेव करा रहा है, आपकी कोई भी रिटर्न टाइम से नहीं जाएगी तो वो आपको पेनल्टी और इंटरेस्ट गवर्नमेंट लेवी करता है उस पर।
हम्म
अगर सीए आपको बोलता है ड्यू डेट आने वाली है, आप इसको फाइल कर लिया, वो आपका उसने वहाँ पे सेव कर लिया, तो वो आपकी मनी ग्रो कर गई एक तरह से, आपकी आपका सेव कर लिया आपने उस पैसे को।
हम्म
अगर आप सेव कर रहे हो तो लाइबिलिटी नहीं हुई ना, आप उस पैसे को कहीं और लगाओगे तो आप पेनल्टी से बचा रहा है आपको, आपके कंप्लायंस ऑन टाइम करा रहा है, तो सीए लाइबिलिटी बिल्कुल भी नहीं समझना चाहिए।
हम्म मतलब जितना आप एक सैलरी दे रहे हो सीए को या पे कर रहे हो, उससे कहीं ज्यादा वो बचा रहा है।
उससे कहीं ज़्यादा आपको बेनिफिट देता है, राइट।
एग्जैक्टली, राइट राइट।
वो बेनिफिट किस तरह से आपको प्रॉपर प्लान करके बताएगा।
अगर अर्निंग्स की बात करें तो सीए कितना अर्न कर लेते हैं, मतलब ये प्रॉफिट, अगर जॉब की बात करें, जॉब में ज़्यादा अर्न कर लेते हैं या खुद के बिजनेस में?
सीए की अर्निंग अगर हम फ्रेशर का देखें तो वो पाँच छः लाख पी एल ए से स्टार्ट होता है।
हम्म ओके,
uh, मेरा मानना यह है कि सैलरी नहीं, एक एज अ अगर वो अपनी फर्म बनाता है या एल एल पी बनाता है तो उसमें डेफिनेटली, क्योंकि स्कोप बढ़ जाता है,
यस राइट।
आप सैलरी में एक पर्टिकुलर हाइक मिलेगा तो बिजनेस में डेफिनेटली ज़्यादा होता है। अगर वो अपनी फर्म बना रहा है तो वहाँ पे उसकी अर्निंग डेफिनेटली ज़्यादा होती है।
ओके, एक कोई रफली फिगर,
रफली फिगर तो ऐसा कुछ I don't think कोई रफली फिगर होगा, उसमें आप डिपेंड करता है आप जितना, हमारे सीए में क्या होता है, नेटवर्किंग पे काम होता है।
मतलब सिक्स फिगर सेवन फिगर तक जा सकते हैं। Yes right.
Networking, जितने ज़्यादा आपके नेटवर्क होंगे उतना ज़्यादा आपकी अर्निंग होगी।
हम्म
हमें नेटवर्क क्लाइंट से नहीं बनाना, हमने नेटवर्क साथ ही साथ अपने सीए फ्रेटर्निटी से भी बनाना है।
राइट राइट। मतलब बाकी बाकी बिजनेस की तरह भी इसमें भी अगर बिजनेस स्टार्ट करते हो तो अनलिमिटेड है, कोई लिमिट नहीं है आपको।
डेफिनेटली कोई लिमिट है, there is no limit.
हाँ राइट,
आपको बिजनेसमैन के साथ तो कनेक्ट बनाना ही है, साथ ही अपनी सीए फ्रेटर्निटी के साथ भी बनाना है।
ओके
तो जितना ज़्यादा नेटवर्क होगा उतनी ज़्यादा आपकी अर्निंग होगी।
ठीक है। अगर हम money management की बात करें ना, सो money management जिसको नहीं आता वो बर्बाद हो जाता, मुझे ऐसा लगता। मेरे मेरे पास बहुत सारे life example, real life examples भी हैं कि जिसके पास money management नहीं है, किस तरह मैनेज करना, वो बिजनेस उनके ख़राब हो जाते हैं या बर्बाद हो जाते हैं। तो एक बिजनेसमैन को या फिर जो घर में जो हाउस वाइफ होती है, जो बिजनेस एक money management किस तरह होना चाहिए, किस तरह मैनेज करना चाहिए?
सबसे पहले हमें अपने बजट की तरफ देखना चाहिए, हमें बजट बनाना चाहिए, हमारी इनकम कितनी है, हमारे खर्चे कितने हैं। लोग क्या करते हैं, लोगों की मेंटेलिटी है मेरे को सेव करना है, ठीक है, उनको इतना पता है मेरे को सेव करना है, वो सेव करते हैं, that's okay, लेकिन उसको सेव नहीं करना है, हमने सेव के साथ इन्वेस्ट करना है।
राइट,
अगर आप एसेट बनाने हैं, डेफिनेटली एसेट्स बनाने हैं जिससे कि वो एसेट आपको अर्न करके दे।
एसेट्स बनाने। राइट
हम सेव करते हैं, आज हमने सेव करके रख लिया, लेकिन उस दस साल बाद देखेंगे तो उसकी मनी वैल्यू कम हो गई, फ्यूचर वैल्यू कुछ और है पैसे की, राइट।
राइट,
तो आज अगर हमने एक लाख सेव करा, दस साल बाद वो एक लाख की वैल्यू एक लाख के बराबर नहीं होगी, उसकी फ्यूचर वैल्यू कम हो गई होगी।
कम होगी होगी।
तो हमें क्या करना है, उस एक लाख को रखना नहीं, उसको सेव करना है। तो लोगों को सेव करने का पता है, उसको इन्वेस्ट करने का नहीं पता।
हम्म ओके।
राइट। तो हमें इन्वेस्ट करने के तरीके ढूंढने, कौन सा बेस्ट हमारे लिए, हर किसी का अलग होगा।
और
कोई रियल एस्टेट में लगाएगा, कोई म्यूचुअल फंड्स में लगाएगा, कोई एस I Ps में लगाएगा, कोई एफ डीज बनवाएगा।
हम्म राइट।
लेकिन हमेशा होना चाहिए कि आप आपका पैसा आपको पैसा बना कर दे।
हम्म मतलब अगर जो हमारी इनकम बढ़ती है, मान लो अगर मैं आज दस लाख अर्न कर रहा हूँ तो मेरे उसके अकॉर्डिंग खर्चे हैं, जो भी मेरा लाइफस्टाइल है, और जैसे ही मेरी इनकम बढ़ती है, मेरी बीस लाख होती है, तो मेरा लाइफस्टाइल भी उसी तरह चेंज हो जाता है और मेरे खर्चे भी बढ़ जाते हैं। तो I think ये सही नहीं है ये तरीक, क्योंकि जो हमारा प्रॉफिट है, जो हम सेविंग कर रहे हैं, वो तो कहीं ना कहीं ख़त्म ही हो जाएगा, नेट जीरो ही हो जाएगा हमारे पास अगर हम खर्चे भी बढ़ा लेंगे सैलरी के साथ साथ। तो कितना ज़रूरी है कि अपना तुरंत लाइफस्टाइल चेंज ना करें इनकम के बढ़ते हुए।
डिफरेंस यही होता है, हम लोग जो लोअर इनकम ग्रुप होता है वो पैसा आते ही लग्जरी की तरफ भागता है, मेरे को शो ऑफ करना है, मेरे पास गाड़ी है।
Exactly right. हम्म
लेकिन जो अमीर लोग होते हैं उनकी मेंटालिटी अलग होती है, ठीक है, वो लग्जरी की तरफ जाते हैं, लेकिन पहले उनको पता है मैं इस पैसे को डबल कैसे कर लूँ और जो मेरी अर्निंग है मैं उसको लगाता हूँ ना कहीं।
हम्म Right right.
मैंने अगर कुछ सेव करके रखा है मैं उसको कहीं इन्वेस्ट करती हूँ, जो उससे अर्निंग आती है मैं उससे लग्जरी लाइफ जीती हूँ ना। मैं इस एक लाख को कहीं लग्जरी लगा के इसको ख़त्म क्यों करूँ।
हम्म
फॉर एग्जाम्पल आपके, अब हमारे घर में ए सी नहीं है मान लीजिए, मेरी सैलरी बढ़ी, मैंने ए सी लगा दिया, राइट।
ठीक है। ए सी लगा लिया, राइट।
ए सी के साथ साथ मैंने क्या करा, वो पैसे तो मेरे ख़त्म हो गए, वो मेरे को अर्न करके नहीं देगा, साथ ही साथ मेरा बिजली का बिल आया,
हम्म बिल्कुल। ओ काफ़ी बढ़ गया आपके एक्सपेंसेस, right.
मेरे एक्सपेंस बढ़ गए, मैंने मंथली उसको फिक्स कर लिया, मेरा जो खर्चा है अब ये, क्योंकि मेरा बिजली का बिल बढ़ गया, हर बार वो मेरा खर्चा मैंने बढ़ा लिया।
Hmm right right exactly.
अगर मैं इस पैसे को ए सी में ना लगा के किसी जगह इन्वेस्ट करती और वो मेरे को पैसा कमा कर देता, अब उससे मैं अपने लिए कुछ भी खरीदती, तो मेरी हर महीने इनकम बढ़ रही है।
Hmm right.
अगर मैंने खर्चे बढ़ाए तो मेरी हर महीने वो मेरे को कमा के दे रहा है, वो पैसा मेरा सेव है।
Hmm right.
तो वो चीज़, वो मेंटालिटी बदलनी है। इसी तरह अगर कोई हाउस वाइफ है, उनकी छोटी छोटी सी सेविंग्स होती है, वो अपना बचा के अपना किचन में कहीं रखती हैं वो सेविंग।
Hmm
लेकिन अगर मेरा कहना है अगर उस सेविंग को वो बचाने के साथ साथ कहीं लगा दें। अभी एक रिसेंटली मैं एक डेली म्यूचुअल फंड में देख रही थी जिसमें ऑफर आया था fifty one rupees per day भी लगा सकते हैं। तो मैंने कैलकुलेशन देखी, रफली वो फिफ्टीन परसेंट पर एनम का हमें रिटर्न दे रहा था। मैंने कैलकुलेशन देखी, अगर मैं फिफ्टी वन रुपीज़ कोई हाउसवाइफ है वो डेली उसमें लगाती है तो दस साल बाद उसको अप्रॉक्स साढ़े चार लाख रुपए मिलते हैं। लेकिन अगर वो टाइम देखो, टाइम की देखना, टाइम कैसे रोल प्ले करता है इसमें, आपको मनी को कैसे डबल ट्रिपल फोर टाइम्स करता है। अगर वो दस साल और वेट कर लेगी तो वो twenty three twenty four lakh हो जाएगा।
Six times.
Six times almost. तो जो दस साल लोग यही करते हैं, म्यूचुअल फंड में एस I P उसमें लगाते हैं, तो आप देखोगे बहुत जल्दी वो उस पैसे को विड्रॉ कर लेते हैं, तीन साल, चार साल, पाँच साल। लेकिन आपको ऐसा नहीं, आप अगर लॉन्ग टर्म करते हो तो डेफिनेटली आपको कोई नहीं रोक सकता है, बहुत जल्दी आप पैसा अपना इकट्ठा कर सकते हैं।
मैम, अगर कोई शख्स अभी पच्चीस की एज में है और पचास की एज में वो रिटायरमेंट का प्लान कर रहा और आफ्टर रिटायरमेंट की जो उसकी लाइफ है, आफ्टर रिटायरमेंट वो एक फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होकर एंजॉय करना चाहता, तो ये कैसे पॉसिबल है? कैसे उसको अभी से सेविंग्स करनी चाहिए जो तब की लाइफ वो एक इंडिपेंडेंट होकर के, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होकर के एंजॉय कर सके?
डेफिनेटली uh, अगर आपको रिटायरमेंट एंजॉय करनी है तो आपको अभी से प्लान करना होगा, क्योंकि उस वक्त आप कोई काम नहीं कर रहे होते, आप बच्चों पे डिपेंडेंट हो, बेटर है आप कुछ अभी प्लान कर लो, राइट। तो एक मेरा ये मानना है कि आपको दस पंद्रह या बीस परसेंट तक आपका जो अभी अर्न कर रहे हो वो सेव करना चाहिए फॉर रिटायरमेंट। तो अगर आप नॉर्मल एक एस I P में इन्वेस्ट कर रहे हो, मैं एक छोटी सी कैलकुलेशन बताती हूँ और देखना इसमें कंपाउंडिंग और टाइम कितना मैजिक करेगा। आ, अगर आप दस हज़ार रुपये पर मंथ सेव कर रहे हो और एस I P में डाल रहे हो, एस I P पंद्रह परसेंट सत्रह परसेंट तक के रिटर्न भी देता है, लेकिन मैं अभी इसको बारह परसेंट मान के चलती हूँ कि आपकी एस I P, क्योंकि कभी ज़्यादा हो कभी कम होगा, on an average twelve percent अगर रिटर्न दे रहा है एस I P, तो दस हज़ार रुपये आपने अब पच्चीस की एज से पचास की एज तक आप लगा रहे हैं, तो आपके थर्टी लाख रुपीज़ आपने टोटल इन्वेस्ट किया है, राइट। लेकिन अगर बारह परसेंट से कंपाउंडिंग इसका देखें फॉर ट्वेंटी फाइव ईयर, तो आप जब पचास की एज में आएंगे तब आपको one point seven one point seventy crore ये आपको देगा, एक करोड़ सत्तर लाख। तो अगर आपके पास पचास की उम्र में एक करोड़ सत्तर लाख है तो डेफिनेटली आप रिटायरमेंट एंजॉय कर लेंगे। और आपने दस हज़ार रुपये जस्ट निकाला है अपने लिए, दस हज़ार रुपये जब आप निकालते हो तो आपको पता नहीं लगेगा, नहीं निकालोगे तो आपकी सारी सैलरी ख़त्म हो जाती है, अनलेस अनटिल आप उसको पहले सेविंग नहीं निकालते हो। अगर आप सोचोगे आपके खर्चे हमेशा सैलरी से ज़्यादा बना के रखते हैं, तो खर्चे आप खर्च कर लोगे, तो हमें क्या करना है, पहले अपना सेविंग का निकालना है कि मेरे को सेव जो इन्वेस्ट करना है वो पैसा मैं पहले निकाल लूँ। अगर आपकी सैलरी बढ़ती है तो आपके एक्सपेंसेस बढ़ जाते हैं, तो हमें यहीं पे रोक लगानी है। पहले हम इन्वेस्टमेंट वाला पार्ट निकालेंगे, बाद में अपने खर्चे करेंगे, तो डेफिनेटली आप रिटायरमेंट एंजॉय करोगे और अभी की लाइफ भी आप डेफिनेटली एंजॉय करेंगे, क्योंकि आपके प्रेशर नहीं होगा कि आगे जाके मेरा क्या होगा। आप अभी भी एंजॉय कर रहे हैं प्रेजेंट भी, और फ्यूचर आपका सिक्योर है।
आ, उन लोगों के लिए कोई मैसेज जो बिजनेसमैन हैं और सक्सेसफुली नहीं कर पाते, किसी रीज़न की वजह से वो रुक जाते हैं, नहीं कर पाते, उनके लिए कोई मैसेज है?
डेफिनेटली uh, मेरे पास एक बहुत इम्पॉर्टेंट मैसेज है। बिजनेसमैन लैक करते हैं ज़्यादातर जब वो कंप्लाइंसेस नहीं करते हैं। बिजनेस के आइडियाज़ हैं, रन कर रहे हैं सारी चीज़ें, लेकिन कंप्लाइंस जहाँ पूरी नहीं कर पाते, पेनल्टीज़ लगते हैं, इंटरेस्ट पे करना है, तो वापस वो एक स्टेप पीछे हो जाते हैं। तो मेरा ये मानना है कि आप किसी एक्सपर्ट की एडवाइस लें और कंप्लाइंस के काम उस पर छोड़ दें। अगर आप पे पेनल्टी नहीं लगेगी तो प्रेशर नहीं रहेगा दिमाग में, फिर आप अपने बिजनेस को कैसे ग्रो करना है वो डेफिनेटली कर पाएंगे। तो आप कंप्लाइंस भी पूरे होते हैं तो बिजनेस बहुत जल्दी ग्रो करता है। तो बेटर है आप फ्री रहें, रिलैक्स रहें, कंप्लाइंस पूरे करें, विदाउट इंटरेस्ट विदाउट पेनल्टी अपना बिजनेस ग्रो करें, किसी एक्सपर्ट की एडवाइस लें।